है आप मचिपा कि भिति इस बाई का बची का सीन फूल ताइम ऑना बची अगर कोची ऊओ तो बंदा बुरे काम में पढ़ने से चोकरस हो जाता है लेकिन बची टैट हो तो बंदा फिर उसीन फोकरस हो जाता है बची असल में एक कैफियत का नाम है जो हर लड़की खातून और आंटी पे उस वक्तारी होती है जब उसको इस बात का अहसास हो जाए कि अब ना तो वो बची है और ना ही किसी की नजरों से बचेगी है हमारे मुलक के एक माया नाज पूंड मुसलसल बेचैन ताडू ने पूंडी पे एक किताब लिखी है जो जिसने पढ़ी उसने पढ़के पाड़ दी लेकिन मैंने सारे टोटे जोड़ जोड़ के ना उसको फिर पाड़ लिया तो वो बताते हैं के पूंडी एक युनानी जुबान का लफ्स है जो के उनको भी नहीं पता कि उनकी जुबान में कहां से आया है क्यूंके मुझे पता है उन्होंने पले से ही पाया है पूंडी का मतलब होता है आँखों की चस यह चस आम तोर पे तो ठंडी होती है लेकिन अगर इसको सही टाइम पे ना रोका जाए तो इसकी तासीर बड़ी गरम भी साबित हो सकती है पाकिस्तान में पूंडी को एक कौमी खेल की हैसियत हासल है और यह खेल दो किसम के लोग खेलते हैं एक वो जो खिलाडी होते हैं और दूसरे वो जो शिकारी होते हैं खिलाडी वो वेले नोजवान हैं जो बिचारे नंगी आगों से पुंडी करते हैं और जब पकड़े जाते हैं तो अपनी दोनों टांगों से हाथ दो बैठते हैं लेकिन शिकारी वो तरसे और खोचल बाबे हैं जो आंख में मोतिया होने का बहाना करके वेल्डिंग वाला काला चश्मा लगा किसी बुर्गे वाली बच्ची का भी सारा डटा हैक करके ये तक बता देते हैं कि इसके पीछे कितने चोड़े हैं इसके कितनों के दिल तोड़े हैं और इसके पिंडे पे तिल हैं के फोड़े हैं अजिको टूप बच्छिक अग्रा अग्रॉ अब ठड़क का सर्क पे होगा अंजाम मैं तो माँ पैने कर दूँगा सर्याम इसलिए पूंटी ना करें और ना करने दें क्यूंकि अब मैं आ गया हूँ हर एस हर एस नहीं होगी तेनो क्यों है मेडम आगी केली है मेडम असलाम लिख मेडम अलालालेले